प्रफेक्ट लेंडिंग करता हूं जो कि एक अच्छी खासी रहेंगे वह ज्यादा जरूरी होता है उसके बाद मुझे यहाँ पे एकेम मिलती है और मेरे सामने एक बंदा भी उतरता है जिसको गन नहीं मिली होती है तो मैं सबसे पहले उसको मारता हूँ अभी वापस से मेरे पास से फुटीश टैप सुनाई देता है फिर मैं आपे टीपी पी लेके बंदे के पूस करने का वेट करता हूँ इतने मुझे एक बंदा स्पोर्ट होता है यहाँ पर अभी तक मेरे थिरी किल्स हो चुके थे और आप किलफीड में नोट करोगे तो एक मैच में बंदा आया था यूटूब चिराग करके मुझे नहीं पता था वो फेक है फिर रियल है इतने में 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 पास से एक होर बंदों के फूटिश टैप सुनाई देते है बंदों को ढूंडने के बाद यहाँ पर एक होर बंदा दिखाई देता है जो कि खुदी मेरे पर पूस कर देता है इस वाले बंदे को तुम्हें इजी मार देता हूँ पर सामने की साइड से एक होर बंदा थर्ड पार्टी करके पीछे से मार देता है उसके बाद मैं यहाँ पर रोजोग में लैंडिंग करता हूँ और फिर आसपास वीकल से डूंडने का ट्राई करने लगता हूँ उसके बाद मैं यहाँ पर आता हूँ रोजोग के लेफ्ट साइड में जो डासिया वाला गैराज होता है और यहाँ पर मुझे एक बंदे के फुटीश टैप सुनाई देता है मेरे यहाँ पर फ़ोड़ा होल्ड करने के बाद मेरे सामने ही एक बंदा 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 से काफी जादा डैमिज कर देता हूँ और मैं उस बंदे को फिर finish भी कर देता हूँ अभी यहाँ पे थोड़ा hold करने के बाद circle apartment की side बनता है तो इसलिए पहले सी बग्गी उठा के महाँ पे hold करने के लिए चला जाता हूँ जिससे कि महाँ पे कोई old ना मेरे से पहले पहुँच पाए यहाँ पे एक बंदा बग्गी से सरकल में जा रहा होता है जिसको मैं इस्प्रे देता हूँ और उसको ही finish कर देता हूँ तो यह वाले स्प्रे आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर से बताओ और जिसने भी अभी तक लाइक नहीं करा वीडियो को तो यार आप सब इसी रिक्वेस्ट है प्लीज यार लाइक कर दो तो यहाँ पे एक बंदा बाइक से भी गया था जिसको मैं स्प्रे देने के लिए जैसी जाता हूँ वो बंदे की स्प्रे बड़ी तेज थी वो बंदा निकल गया होता है यह वाला बंदा जो उनसे काफी जारा डैमिज होता है इसलिए बंदा हीलिंग लगा रहा होता है और मैंसको इजई फिनिस कर देता हूँ मेरे सामने एक डासी वाला बंदा होता है जो की सरकल में जाने के लिए डासी उटा कि जैसी चलता है मैं इसको स्प्रेदे में लगता हूँ इस बंदे को मालने के बाद मैं यहाँ पर जैसी अंदर जाता हूँ तो यहाँ पर जंप बटन काम नहीं करता और एक बंदा मुझे पीछे से स्प्रेदे के फिनिस कर देता है और उस बंदे को कोई और बंदा फिनिस कर देता है तो यहाँ पर मैं तो फिनिस हो गया होता हूँ अभी मैच में काफी अच्छे अच्छे बंदे बचे हुए थे तो जब तक के लिए आप आगे का देशते रहो और फिर मिलेंगे अगली वीडियो में जब तक के लिए बाई टेक केर सी यू नेट्स वीडियो तुम कासे बट गए? वीटूब छिराग असले वाले के हैं वीडियो गॉरव गॉरव प्लेव भाई छिराग भी एगा है आइम प्लेव गलेशार वह बाई वे युटब छिराग तो ना बहुत लागता भे ऑप गुरब आर जियाता गोरब फ्लेस आइटी चाह उस पे क्या है कि अभी वह अखरिव अनेवजंद हैं फिल लग्या तुम अभी किसको स्पेट कर रही किसको स्पेट कर रही हुआ मैं आखले कांट्वेरर हुए रिपल कांट्वेरर गिया यह दीजन पे मैं रिपल कांट्वेरर हुए भीपी अभी तोलों पे एस कोवानेर सेगी पुन मैं ये इसने मारे जोगे आतस नेखलेर नेख्यार फुल्ड ता जाने लेख युप पुरा स्मोगे जान करे मैं रपकपफ अवे ये बन्द एक्यार गिजा लुत मुत आतने ये जाद चुब इस जाद प्याद इस घण है क्या बाई ओल पे आई एंडी फैमिली है कोई बाई कल फिर मैं ओटो मैचिंग में आए था आप मेरे डिफाल्टर केस ब्रो नहीं आई वे डिफाल्टर केस को मेरे माना है अहां कल तो मिले थे राइ कल आप ओल पे बोल रहे थे मैं नहीं बाई कल में अजर्व फ्लाइंग चला गया था है कि आई उस सुब्सक्षक केसी की साइड पानी बना दा कल आई बाई पता मैंने गरत भी टिफाल्टर को इसको मॉना ना किये था YouTube के रख को, में को पता नहीं सही है यह मेरे इस प्रेमा आज़ा है तो मैंने इसको पूरा डैमेज दे दिया था भाई यह उदर से समलोगा ने मार दिया था मैज़िए था डिफॉल्टर की इसने मार दिया था इसको बाई कितना लूँ बाई मेरा रायट वले बंदे रेट वले बंदे वही बंदे वही बंदे रेश्पी किया था बाई मेली बड़ा कर रहा बंदा विया बाई बंदे बंदा